हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर दिल से। तो दोस्तों अब बात करेंगे Baba Ramdev की company Ruchi Soya share price के बारे में। क्या Ruchi Soya को आपको अभी होल्ड करना चाहिए और क्या करंट मार्केट प्राइस आपको स्टॉक को बाय करना चाहिए? तो कुछ क्वेश्चंस है, डेफिनेटली आपको एक बार इसको देखना चाहिए। शेयर करूँगा मेरा खुद का चार्ट व्यू और आपको एक तरीका बतलाऊंगा कि आप Ruchi Soya Share को कैसे ट्रैक कर सकती हो लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म में, ताकि आप एक रुपये का पैसा आपका ट्रैप ना हो स्टॉक में। ठीक है, मेरी खुद की एक स्ट्रैटेजी है स्टॉक में जो आपके साथ शेयर करने जाऊंगा अभी के अभी। ठीक है, और दूसरी बात हम शेयर करेंगे इसके कंपनी के पी एंड एल देखेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस। ठीक है कि प्रॉफिट एंड लॉस कैसे है कंपनी के, उसके बेसिस में हम डिसाइड करेंगे कंपनी का फ्यूचर कैसा हो सकता है। ठीक है भाई, ये दो चीज़ें शेयर करने से पहले आपको पता होगा मैंने एक अनाउंसमेंट करी थी कि हर संडे मैं क्लास लेने जा रहा हूँ। तो आज का जो क्लास था वो हो चुकी है। ठीक है, एक मैंने तरीका बतलाया है कि आप कब बाय कर, कर सकते हो स्टॉक को और कब एग्जिट कर सकते हो। ठीक है, वो पार्ट वन था, वो अपलोड हो चुका है। जिन्होंने वीडियो को शेयर किया होगा फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में, उन सभी को लिंक्स मिल गया होगा। ठीक है, और साथ में जिनको लिंक्स नहीं मिला उन्होंने वीडियो को शेयर किया है। ठीक है, तो भाई अगर आपको लिंक चाहिए वाला तो वी आर स्टॉक्स करके हमारी एक आईडी है। ठीक है, ये हमारी इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ पे आप हमें टैग कर दो या स्क्रीनशॉट शेयर कर दो, टैग मैसेज कर दो, वो लिंक आपको मिल जाएगा। ठीक है, कोई पैसा नहीं लिया जा रहा आपसे, सिंपल आपको जो भी मेरे वीडियोस होते हैं उसको शेयर करना है फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में। इतना करोगे तो आपको मैं हर सप्ताह एक क्लास देता हूँ पर्सनली, जिसमें शेयर करता हूँ मैं खुद की साइकोलॉजी, कैसे आप ट्रेडिंग, इन्वेस्टिंग और स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो। ठीक है, फिर लॉन्ग टर्म में वो आपको फ्रूटफुल हो सकता है। अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो इस वीडियो को शेयर करके डायरेक्ट मैसेज कर देना मुझे इंस्टाग्राम आईडी में। ठीक है, तो बढ़ते हैं अब हमारे Ruchi Soya Share के बारे में। दोस्तों दो Ruchi Soya Share के बारे में थोड़ा आपको पता ही है, ऑलरेडी कंपनी ने बहुत सारे रिटेल को लखपति बनाया है, लेकिन अब फंसने और फंसाने वाला काम चल रहा है स्टॉक में। ठीक है, क्यों चल रहा है, मैं क्यों कह रहा हूँ कि स्टॉक में अब लखपति तो बन चुके हो, लेकिन अब फंसाने वाला काम चल रहा है। चार्ट दिखाता हूँ आपको, खुद समझ आ जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो, Ruchi Soya industry limited limited stock का नाम है, nse में लिस्टेड कंपनी और बीएसई में आपको देखने को मिल सकता है। तो बात करते हैं स्टॉक का प्राइस अभी चल रहा है छः सौ चौहत्तर के आसपास। लास्ट डे पाँच परसेंट का सर्किट था, तो सर्किट लग गया, इसका मतलब ये नहीं कि स्टॉक को हमें बाय करना चाहिए, नहीं। ठीक है, अगर बात करते हैं स्टॉक के ऑल टाइम हाई लोज की, तो दोस्तों देख सकते हो nse में अभी अभी आया है, पहले बीएसई में था। तो इसने स्टॉक ने पाँच रुपये का लो लगाया था, चार पाँच रुपये का। वहाँ से स्टॉक ने जो प्राइस का हाई लगाया, टॉप लगाया, वो लगाया ऑलमोस्ट कितने रुपये का, एक बार हम जानने का प्रयास करते हैं। ये देखते हैं दोस्तों, ये देख सकते हो, एक सेकेंड, ऑलमोस्ट दोस्तों पंद्रह सौ रुपये का हाई लगाया पाँच रुपये से, पाँच वाली चीज़ पंद्रह सौ रुपये हो गई, ठीक है, पाँच वाली चीज़ पंद्रह सौ रुपये हो गई और पंद्रह सौ हाई लगाने के बाद स्टॉक लगातार नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। तो क्या आपको स्टॉक को बाय करना चाहिए? बहुत लोगों का ये मन में विचार और क्वेश्चन होंगे और I know बहुत सारे लोगों ने स्टॉक को इधर कहीं बाय भी किया होगा, इधर भी कहीं किया होगा। अगर आपने किया है तो देख लेते हैं कि आपको क्या स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। और मेरा मानना है कि स्टॉक आपको अब नीचे के लेवल दिखा सकता है, ठीक है। ये फर्स्ट वीडियो बना रहा हूँ, आज तक अभी मैंने इसका वीडियो नहीं बनाया है, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करके बता सकते हो कि हाँ अच्छा लगा वीडियो, ठीक है। और मैं क्यों कह रहा हूँ स्टॉक को आपको बाय नहीं करना है, क्योंकि जो मेरा तरीका है, ठीक है, मैं एक अप्लाई करता हूँ moving average, secret moving average है जो किसी को नहीं पता है मार्केट में, ठीक है। मेरा खुद का आप दोस्तों मैंने खुद स्टॉक उस मूविंग एवरेज को बनाया है, तो उसके बेसिस से मुझे पता चल रहा है कि स्टॉक लगातार नीचे गिरेगा अब, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ मैं क्यों बोल रहा हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में Ruchi Soya Share के मैंने चार्ट खोला हुआ है, Ruchi Soya का डेली चार्ट, ठीक है। तो आप दोस्तों देख सकते हो आपको पंद्रह सौ का ऊपर का हाई भी दिख जाएगा, ठीक है। दोस्तों देख सकते हो ये जो अप्लाई करा मैंने, इसको बोलते हैं मूविंग एवरेज। मैंने अप्लाई किया है सिक्सटी मूविंग एवरेज का सिंपल मूविंग एवरेज, ठीक है। क्लोजिंग बेसिस में आपको ये अप्लाई करना है अपने चार्ट में, बहुत सिंपल तरीके से अप्लाई कर सकते हो, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक। और अप्लाई करने के बाद दोस्तों देख सकते हो जब भी कोई मूविंग एवरेज कैसे काम करता है आप पहले वो समझो। जब स्टॉक को आपको बाय करना है तो मूविंग एवरेज उस स्टॉक का प्राइस उस मूविंग एवरेज के ऊपर होना चाहिए। अब किसी स्टॉक को आपको सेल करना है तो उस स्टॉक का प्राइस मूविंग एवरेज के नीचे होना चाहिए। तो दोस्तों देखिए यहाँ तो ये स्टॉक पहले इस मूविंग एवरेज के ऊपर था प्राइस, तो ये बाय था, बाय कैंडिडेट के लिए बेस्ट शेयर था। लेकिन दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर ये, ये जो है डेट है दो हज़ार बीस के आसपास ये स्टॉक ने यहाँ क्लोजिंग कर दी मूविंग एवरेज के नीचे, और लगातार जब से स्टॉक ने नीचे क्लोजिंग करी है स्टॉक नीचे ही गिर रहा है, ठीक है। ये प्राइस आप देख सकते हो कितने रुपये का प्राइस है, सात सौ चौहत्तर रुपये के आसपास, ठीक है। तो दोस्तों सात सौ चौहत्तर रुपये के बाद इसने क्लोजिंग करने के बाद अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये मैंने एक लाइन ड्रॉ कर रखी है इसके लो में, ठीक है, और कुछ नहीं किया मैंने, बहुत सिंपल काम किया है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये जो लाइन है फ्यूचर में इसमें क्या हुआ है, ये जो लाइन है ये लाइन अब रेजिस्टेंस की तरह काम कर रही है, ठीक है। कैसे काम कर रही है आपको दिखा देता हूँ। एक बार रेजिस्टेंस लिया, ठीक है, ध्यान से सुनना, ठीक है, और फिर एक बार रेजिस्टेंस लिया, दो बार लिया, बिल्कुल सेम प्राइस, देखो आपके सामने है, मैंने कोई जादू नहीं किया है, तीन बार लिया। तो भाई जब तीन बार रेजिस्टेंस टेस्ट किया है सेम प्राइस से, तो हमें वो क्या दिखाता है कि ये एक तगड़ा रेजिस्टेंस एरिया है, यहाँ पर डेफिनेटली स्टॉक को आपको सेल करना चाहिए। और ये अगर स्टॉक अपने लास्ट स्विंग तोड़ देता है, ठीक है, ये लास्ट स्विंग दिख रहा है आपको, ये लास्ट स्विंग, तो डेफिनेटली अगर ये तोड़ देता है तो स्टॉक की लंका लग सकती है। लंका मतलब समझ रहे हो तो बहुत बुरी तरीके से गिर सकता है स्टॉक।
ठीक है। तो भाई आपको करना क्या, अभी ये स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, बाय की सलाह तो बिल्कुल भी नहीं है अभी भाई, करंट मार्केट प्राइस है तो बाय करना ही मत। लेकिन हाँ, जो लास्ट स्विंग अगर आपने ये देख सकते हो, लास्ट स्विंग जो, जो दिख रहे हैं, ये दो आपने स्टॉप लॉस लगा लो ट्रेलिंग के। अगर जिन्होंने बहुत नीचे के लेवल में बाय किया, पाँच रुपये, दस रुपये, बारह रुपये, मुझे नहीं लगता वैसे किसी ने होल्ड अभी तक किया होगा, क्योंकि जो उसका शेयर पैटर्न बता रहा है मात्र एक परसेंट के आसपास पब्लिक है, बाकी की बाकी होल्डिंग Baba Ramdev के पास है, ठीक है। तो भाई अगर आपने स्टॉक अभी करंट मार्केट में प्राइस को बाय करने की सोच रहे हो Ruchi Soya को, Ruchi Soya Share को, तो भाई मत करना, ठीक है। ये रजिस्टेंस बहुत तगड़ा रजिस्टेंस, तीन बार टेस्ट किया रजिस्टेंस, तो डेफिनेटली तीन बार टेस्ट किया तो भाई ये बहुत बुरी तरीके से गिर सकता है, ठीक है, बहुत बुरी तरीके से। अगर आपको स्टॉक को बाय ही करना है तो भाई वेट करो, ये सात सौ चौहत्तर सात सौ पचास के ऊपर क्लोज करे, ठीक है। जब ये स्टॉक इसके ऊपर, इस लाइन के ऊपर क्लोज कर देगा रेजिस्टेंस के ऊपर, तो ये ऊपर जाने के बाद दोबारा नीचे आएगा, और जब नीचे आएगा टेस्ट करने तब आपको पकड़ना है, जब ये टेस्ट करेगा तब आपको पकड़ना है, ब्रेकआउट पे नहीं पकड़ना, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रख लो, आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। और दोस्तों जो सबसे दूसरा बड़ा सबसे बड़ा रीजन है कि स्टॉक को आपको सेल ही करना चाहिए, बाय नहीं करना चाहिए Ruchi Soya Share को। उसका सबसे बड़ा दोस्तों कारण है इसके फंडामेंटल। तो आपको इसके एक बार प्रॉफिट दिखा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा आसानी हो जाए समझने में। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने Ruchi Soya Share के बारे में खोला हुआ है, ठीक है। मार्केट कैप आपको उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप दिख जाएगा, ठीक है। पंद्रह सौ हाई, एक सौ अट्ठानवे का लो है, ठीक है। बाकी इसमें कुछ खास नहीं है, नीचे लेके चलता हूँ आपको। और नीचे दोस्तों देख सकते हो कंपनी ने डेट रिड्यूस किया है, ठीक है, गुड प्रॉफिट दिया लास्ट पाँच सालों में, ठीक है सब चीज़ें। लेकिन दोस्तों बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट की, तो मैं आपको एक बार कंपनी के प्रॉफिट दिखाता हूँ, आप वो देखिए, ठीक है। क्वार्टरली रिजल्ट्स दिखाऊंगा, उसके बाद आपको दिखाऊंगा year year on year basis के रिजल्ट्स। तो दोस्तों स्क्रीन में आप देख सकते हो जो सेल्स है कंपनी की ठीक ठाक है, बढ़ रही है लगातार, एक अच्छी ग्रोथ नजर आ रही है। लेकिन दोस्तों अगर नेट इनकम की बात करता हूँ तो दोस्तों देख सकते हो आप जो दिसंबर क्वार्टर जो प्रॉफिट है टू टू सेवन करोड़, बहुत बढ़िया प्रॉफिट देने के बावजूद भी कंपनी लगातार गिर रही है। इसका रीज़न दोस्तों ये है कि अगर आप इसका ईयर ऑन ईयर बेसिस में प्रॉफिट देखोगे ना, ठीक है, अभी दिखाता हूँ आपको, आप देख लो एक बार, ये स्क्रीन में आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस में प्रॉफिट आप देखने को मिल सकता है। सेल्स तो कंपनी की ठीक है, सेल्स में कोई क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। देख लो सेल्स में बड़ी गिरावट थी पहले, फिर थोड़ी रिकवरी कर दी स्टॉक ने सेल्स में। लेकिन अगर बात करता हूँ नेट इनकम की, तो दोस्तों आप देख सकते हो जो एफ आई ट्वेंटी था उसमें इसको सात हज़ार छः सौ बहत्तर करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, और इसी प्रॉफिट के वजह से मार्केट ने हमेशा, मार्केट देखो हमेशा बड़ा सोचती है, वो दो कदम आगे सोचती है, उससे पहले ही प्राइस डिस्काउंट कर लिया था। और दोस्तों देख सकते हो इतनी बड़ी प्रॉफिट होने के बाद स्टॉक ने पंद्रह सौ का हाई लगाया, जो प्राइस जस्टिफाई था। लेकिन जब प्रॉफिट एफ आई अभी देखते करंट चल रहा है अभी करंट टी टी एम मात्र तीन सौ पच्चीस करोड़ का प्रॉफिट है। तो दोस्तों ये प्रॉफिट और ये प्रॉफिट में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो भाई अगर ज़मीन आसमान का फ़र्क है तो डेफिनेटली प्राइस भी उसको डेफिनेटली फ्यूचर में मैच करेगा, ठीक है, डेफिनेटली मैच करेगा। अगर इसका प्रॉफिट मान लो ये छहत्तर सौ करोड़ का प्रॉफिट हुआ है और यहाँ तीन सौ पच्चीस का होता है, मान लो हज़ार करोड़ का होता है, ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट में डाउन आया प्रॉफिट में। अगर नाइन्टी परसेंट डाउन आया प्रॉफिट में तो भाई जो प्राइस है कम से कम फिफ्टी परसेंट और कम से कम सेवेंटी परसेंट टूट सकता है। तो अगर भाई पंद्रह सौ का हाई है, अगर वो गिरता है सेवेंटी परसेंट, तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो कि वो कितना गिर सकता है प्राइस। ठीक है भाई, आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा मैं आपको क्या समझाना चाहता हूँ। ठीक है भाई, अब बात करते हैं कंपनी के होल्डिंग की, तो होल्डिंग देख चेक कर लो। जैसे मैंने आपको बताया Baba Ramdev के की होल्डिंग ज़्यादा है, ठीक है, बाकी एक परसेंट के आसपास पब्लिक की होल्डिंग है, राइट। तो भाई डेफिनेटली अगर आप विचार करें स्टॉक को बाय करने की तो अभी मत करो बाय, थोड़ा स्टॉक को थोड़ा नीचे आने दो, सपोर्ट के आसपास बाय करोगे तो बढ़िया रहेगा। मेरे हिसाब से अगर ये स्टॉक आपको दो सौ से तीन सौ के प्राइस में मिलता है तब आप इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसकी जो हाइप बनी थी वो हाइप अब ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। तो अब आपको डेफिनेटली अभी स्टॉक ना कम से कम तीन से चार साल इसी रेंज में ट्रेड करते हुए दिखेगा, पाँच सौ से हज़ार रुपये के आसपास, ठीक है। तो भाई आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा, अब स्टॉक में कोई फ्यूचर नहीं है, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है दूसरे स्टॉक को ढूंढो। इस स्टॉक का जो होना था हो गया, अभी जब नीचे गिरेगा दो सौ तीन सौ के लेवल्स में तो बाय कर लेना। और जो मूविंग एवरेज आपको बताया है उस मूविंग एवरेज को अप्लाई कर लेना ताकि आपको थोड़ी हेल्प मिल जाए कि Ruchi Soya Share की मोमेंटम किस तरफ है। तो आप चाहो तो मोमेंटम ट्रेडिंग कर सकते हो, ट्रेडिंग का मतलब स्विंग ट्रेडिंग है, उस अप्लाई कर लेना सिक्सटी मूविंग एवरेज, आपको अच्छे खासे स्विंग ट्रेडिंग उसमें मिल जाएंगे। तो ये आपके लिए होमवर्क है छोटा सा, उसको अप्लाई करो और देखो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो चलो बाय बाय।